Hello everyone, my name is Surabhi Singh और आज के इस टॉपिक में मैं आपसे एक्सप्लेन करने जा रही हूँ इंडस्ट्रियल डिज़ाइनिंग एंड Prototyping के बारे में। इसके पहले मैंने आपसे पैरामेट्रिक डिज़ाइन के बारे में बात की हुई थी, तो आप कंटिन्यूएशन में वीडियो को ज़रूर देखिएगा, इस पूरे प्लेलिस्ट को देखिएगा, तभी आप इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से अच्छे से समझ पाएंगे। आज मैं बात करती हूँ आपसे industrial design के बारे में। तो जो आपका industrial design होता है वो आपका काफ़ी हद तक इस बात पर निर्भर करता है कि उसका किसी भी कस्टमर के साथ प्रेजेंटेशन उसकी कैसी है। यानी आपने कोई भी सपोज़ डिज़ाइन तैयार किया, सपोज़ किसी कार का डिज़ाइन है, किसी अलमीरा का डिज़ाइन है, किसी पेन का डिज़ाइन है, कोई भी आप डिज़ाइन आप ड्रॉ करते हैं, तो वो जो आपकी डिज़ाइन है, जब वो आपकी जो ह्यूमन या कस्टमर है उसको यूज़ करने में उसे कैसा फील होता है, यानी उसका जो आउटर स्ट्रक्चर है, उसका एस्थेटिक जो आपका अपील है वो कैसा आता है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं बेसिकली industrial design में। तो industrial design में बेसिकली आपके दो स्पेशल वर्ड आते हैं, एक होता है एस्थेटिक, यानी आपका जो भी प्रोडक्ट या आपका जो भी डिज़ाइन है वो एक ह्यूमन के साथ, एक कस्टमर जो उसको यूज़ कर रहा है वो उसको यूज़ करके कैसा फील करता है। अब उसको यूज़ करने के पॉइंट ऑफ व्यू में इस तरीके से आ सकता है, सपोज आपने कोई कार डिज़ाइन की है, तो कार का सपोज़ आपने कार के दरवाजे लगाए हुए हैं, कार का हैंडल लगाया हुआ है, तो वो हैंडल यूज़ करने में कितना कंफर्टेबल है। कुछ हैंडल्स होते हैं कि बहुत हार्ड होते हैं तो वो आपके हाथ में अच्छे तरीके से फंस नहीं पाते हैं। आप एक पेन का एग्जांपल लेकर देख सकते हैं कि जैसे सेलो ग्रिपर एक पेन थी, उसमें क्या हुआ था कि कुशन्स देने प्रोवाइड कर दिए थे, क्योंकि अगर आपको बहुत ज़्यादा लिखना हो तो वो कुशन्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते थे। अगर आप बाकी पेन को देखें तो आपको थोड़े जैसे उसकी टाइट जो उसका आउटर स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा टाइट होता है, इससे आपको पकड़ने में दिक्कत होती है। तो जो भी आप अपना प्रोडक्ट डिज़ाइन कर रहे हैं उसको आप इस तरीके से यूज़फुल बनाएं कि आपका जो कस्टमर उसे यूज़ कर रहा है उसको यूज़ करने में जो कस्टमर है उसे काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। Like industrial design also often called just product design is concern with the visual appearance of the product. याद रखिएगा विजुअल अपीयरेंस यानी जो, जो भी आपका प्रोडक्ट है उसका विजुअल अपीयरेंस। जैसे अगर आप इंजन की बात करते हैं या अगर आप कोई टीवी डिज़ाइन किए हैं तो टीवी के अंदर में आप कोई भी कितनी भी अच्छी रैम लगा रहे हैं, कितना भी अच्छा उसका आपने, अ, L C D, L E D या जो भी आपने उसको बैक लाइटिंग लगाई है, बट उसका आउटर, अ, व्यू कैसा है, उसका जो आपने बाहर मेटल कैसा लगाया हुआ है, वो इस हम industrial design में बात करने वाले हैं, यानी विजुअल अपीयरेंस के बारे में। The way it interfaces with the customer. Industrial design deals chiefly with the aspect of product that related to the user. First and foremost is it is aesthetic appeal. Aesthetics deals with the interaction of the product with the human senses, how it looks, feels, smells and the sound. यानी उसके human senses जो भी आपका कस्टमर यूज़ कर रहा है वो उसको किस तरीके से फील करता है, उसको स्मेल, उसकी साउंड। जैसे कभी गाड़ी की आप देखते हैं कि कुछ गाड़ियाँ बहुत आवाज़ करती हैं, कुछ गाड़ियाँ इतनी स्मूथ होती हैं यूज़ करने के लिए। अगर आप होंडा सिटी और अमेज को कंपैरिजन करें, दोनों ही होंडा की गाड़ियाँ हैं, तो आपकी जो होंडा सिटी होती है उसकी सीट इतनी कंफर्टेबल होती है, उसका जो क्लच होता है वो इतना स्मूथ होता है। तो ये सब चीज़ें जो होंगी आपकी वो आपकी industrial design में आएगी।
This has to do with whether the shape, proportion, balance and color of the element of the design create a pleasing role. The second major role of industrial design is in making sure that the product meets all requirement of the user human interface. A subject is often called ergonomics or a usability. जो सेकंड जो आपका मेजर रोल है कि जिस फ़ंक्शन के लिए आप बनाए हैं, जिस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपने उस डिज़ाइन को बनाया है, वो फुलफिल हो रहा है कि नहीं है, यानी all requirements of the user interface should be fulfil, that is called ergonomic design. और उसके लिए यूज़, अगर वो देखने में अच्छा है तो आपकी यूजिबिलिटी के भी सारे पर्पस को सॉल्व करना चाहिए। एक एग्जांपल आप इसमें छोटा सा ले लीजिए। अगर आप देखिए ब्रश जो डिज़ाइन करते हैं आजकल, आप देखते हैं कि ब्रश जो भी आपका टूथब्रश होता है वो आपका क्रॉस वे में आता है, इसे कहते हैं कि दांत बहुत अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। ये सिर्फ एक उनका प्रोपोगंडा है या एक तरीके से ये कह लीजिए कि उन्होंने डिज़ाइन में चेंजेस लाए हैं कि हमारे दांतों को साफ़ करने के लिए अगर ब्रशेस को ऐसे सीधे सीधे लगे रहेंगे तो वो बहुत अच्छे से दांतों को अच्छे से नहीं साफ़ कर पाएँगे। तो उन्होंने डिज़ाइन को भी चेंज किया और आपका ऑब्जेक्टिव भी फुलफिल कर रहे हैं ब्रश को, यानी आपके टीथ को साफ़ करने का। तो ऐसा industrial design जिसकी, जिससे उसके लुक्स भी बहुत अच्छे आएँ और आपका पर्पज़ भी सॉल्व कर रहा हो, दैट कम्स इन industrial design. अब industrial design के अंदर आपका फर्स्ट आता है human factor design. Human factor design का मतलब है कि सेम जो मैंने आपको बताया, human factor is the study of the interaction between the people, the product and the system they use and the environment in which they work and live. This field also is described by the terms human factor engineering and ergonomic. तो इसके अंदर आपके सब पार्ट आते हैं ह्यूमन फिजिकल एफर्ट, जैसे मैंने आपको बताया फिजिकल एफर्ट यानी ह्यूमन को फिजिकली एफर्ट लगाकर अगर उस डिज़ाइन को अगर यूज़ करना होता है, तो जैसे आपका ब्रेक की हम बात करते हैं, कोई भी नॉब अगर हम उसको घुमाकर, जैसे पंखे को है, पंखे की नॉब को हम घुमाकर उसका रेगुलेटर की तरह उसको, उसको उसकी, इसकी स्पीड को कंट्रोल करते हैं, कोई स्विच हो गया, कोई जॉयस्टिक हो गया, तो ये सब चीज़ें आपकी ह्यूमन फिजिकल एफर्ट में आएँगी। नेक्स्ट आता है सेंसरी इनपुट, यानी आप उसको सेंस करके human senses of sight, touch, hearing, taste and smell are chiefly use to purpose of controlling the device और द सिस्टम। आपको एक नाम याद रखना है, इसमें सिर्फ ऑब्जेक्टिव वे में क्वेश्चन आएँगे, वैसे आपको नाम से काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जा रहा होगा। नेक्स्ट आता है आपका user friendly design. User friendly design में आता है बेसिकली आप अपना जब डिज़ाइन बना रहे हैं तो आप केयरफुल अटेंशन दे रहे होते हैं कि लाइक आपका जो टास्क है वो बहुत सिंपली आपका कवर हो सके। इस, इसके अलावा जो भी आपका कंट्रोल है वो बहुत ईजी हो कंट्रोल करने के लिए, फीडबैक प्रोवाइड करने की सिस्टम हो। तो ये आपका जो डिज़ाइन, जो भी आप डिज़ाइन कर रहे हैं, सपोज आपने कोई कार डिज़ाइन की है, कुछ लॉक्स ऐसे होते हैं जो बहुत ईजी नहीं होते हैं खुलना, तो यूज़र फ्रेंडली डिज़ाइन हो जिसको आप बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकें। नेक्स्ट आता है reaction time. The reaction time is the time to initiate a response when a sensory signal has been received. The product should very quickly provide clear visual and auditory signal.
Achieve this simple product the control must be intuitive. यानी आपका जो भी प्रोडक्ट है, सपोज़ आपने कोई कार को स्टार्ट किया, आपने उसका गियर चेंज किया, तो वो कितने कम सेकंड में रिस्पॉन्स कर रहा है, यानी अगर आप कोई इनपुट दे रहे हैं तो आपको कितनी जल्दी आपको उसका आउटपुट मिल रहा है। नेक्स्ट आता है इसी में आपका एंथ्रोपोमेट्रिक डेटा। एंथ्रोपोमेट्रिक डेटा आप इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि आपकी एक on on an average height होती है एक चिल्ड्रन की, एक वुमेन की, एक एक मैन अडल्ट की एक हाइट फिक्स होती है कि हम एवरेज इतने से इतने के बीच में ही कोई ह्यूमन बॉडी डिज़ाइन है। तो सपोज जैसे अगर आप वॉशिंग मशीन की बात करिए, अगर हमने वॉशिंग मशीन डिज़ाइन की गई है तो हम उसको नॉर्मली अपने हाइट के हाफ हाइट पर ही इमेजिन करते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हम बहुत बड़ी घर के यूज़ की बता रही हूँ मैं, अगर घर के यूज़ के लिए बहुत बड़ी वॉशिंग मशीन यूज़ कर लेते हैं तो वो हमारे लिए इतना ज़्यादा एंथ्रोपोमेट्रिक नहीं होगा। यानी अगर वो हमारे जैसे सपोज़ ये कोई इंसान है और इंसान के इस हाइट तक का है तो उसको कपड़े डालने में कितनी दिक्कत होगी। इस अगर मान लीजिए ये फ्रंट ओपन या टॉप लोड है, सपोज़ ये आपकी टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, तो इस इंसान को कपड़े डालने में बहुत मुश्किल होगी। तो सब कुछ के अकॉर्डिंग, यानी anthropometric is the field of human factor that deals with the measurement of the human body, यानी कुछ चीज़ें हमारी ह्यूमन बॉडी के अकॉर्डिंग ही बनाई जाती हैं, that comes in anthropometric data. उसके बाद से आता है एस्थेटिक्स। एस्थेटिक्स में आता है कि आपका ब्रेन है जो किस तरीके से इंटरप्रेट करता है कि हाँ ये डिज़ाइन बहुत अच्छी है। सपोज मार्केट में आपकी दो डिज़ाइन, दो पेन हैं, दोनों पेन आपके आ, मतलब मार्केट में लॉन्च होते हैं, बट एक पेन की डिज़ाइन इतनी अच्छी है, उसकी कलर, उसका आउटर लुक इतना अच्छा है, और दूसरा एक तरीके से आप ये समझ सकिए कि आपका प्रेजेंटेशन कितना अच्छा है, कोई भी डिज़ाइन अच्छा है या बुरा है। Aesthetic is the study of the mind and how brains interpret something as being beautifully or ugly. It is the crucial for design because our first interaction with the almost anything is based on how it looks. Good design is essentially in a new product development. Balance, alignment, emphasis, proportion and the golden rectangle. यानी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे 2017 में भी क्वेश्चन आया हुआ है। इवन आप अगर ऋतिक रोशन की एक पिक्चर देखेंगे, वहाँ पर भी जो मैथमेटिशियन वाली पिक्चर थी वहाँ पे भी गोल्डन रेक्टेंगल यानी फाई के बारे में बात की गई है। तो एस्थेटिक में आपका बेसिकली आता है आपका डिज़ाइन बैलेंस होना चाहिए, अलाइनमेंट होनी चाहिए, एम्फेसिस होनी चाहिए, प्रपोर्शन होना चाहिए, द गोल्डन रेक्टेंगल यानी जो है आपका फाई होना चाहिए। नेक्स्ट आता है आपका गोल्डन रेक्टेंगल जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बेसिकली आपका पाइथागोरस के द्वारा डिस्कवर्ड किया गया था एंशिएंट ग्रीस के टाइम पे। This golden rectangle has a proportion of its size such that, यानी मैं आपको यहाँ से बताती हूँ प्रपोर्शन, यानी अगर हम यहाँ पर रेक्टेंगल की बात करते हैं, इस रेक्टेंगल की, इस रेक्टेंगल का विथ ए है और लेंथ इसकी ए प्लस बी है, तो अगर हम इसके रेशियो की बात करें यानी ए प्लस बी यानी इसके लेंथ का रेशियो डिवाइडेड बाई इसके विथ का रेशियो, ये बेसिकली आपके ए बाई रेशियो के बराबर भी होता है और इसको हम फाई कहते हैं। इसको हम सॉल्व करेंगे तो ए की वैल्यू हमारी नियर अबाउट 1.618 आती है अगर हम बी की वैल्यू को 1 मान रहे हैं। अल्टीमेटली ये है कि जो भी आपकी बिल्डिंग्स वगैरह डिज़ाइन की गई हैं पहले के ज़माने में, या जो भी चीज़ें आपकी एंशियंट जो भी आपकी एथेटिक लुक देती है वो बेसिकली इसी कॉम्बिनेशन, इसी प्रपोर्शन में होती है। सो, ये क्वेश्चन आया भी है, the process of dividing subsequent rectangle into a square and rectangle can continue till infinity in both the direction. If a quadrant of a circle is drawn in all obtained square and infinite spiral is obtained. ठीक है, तो ये चीज़ें हैं कि आप इसको जब तक कट करते जाएंगे ये वापस से इनफाइनाइट टाइप तक बोथ द डायरेक्शंस में आपका सेम ही रेशियो आता रहेगा। अगर हम इसकी बात करते हैं, the golden rectangle can help engineers initially in sketching concept that have a greater chance of being realisable. बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है ये एनिशियंट टाइम में। आज भी आप देखेंगे ताजमहल या कोई भी एक पुरानी अच्छी बिल्डिंग देखते हैं तो वो आपके Golden ratio के ही रिस्पेक्ट में डिज़ाइन की जाती है। Golden ratio has been used in a design of structure from ancient time and is use till today in designing building and modern structure. Question एक आया हुआ था, देखिए कितना ईजी है। Consider the following statement regarding golden ratio for positive integer. ये आपका 2017 का आया हुआ क्वेश्चन है। It is the ratio of difference of two number and the smaller number. नहीं, डिफरेंस तो नहीं है। It is the ratio of sum of two number and the smaller number. ये चीज़ देखिएगा कि स्मॉलर नंबर नहीं था, यहाँ पर क्या था, लार्जर नंबर था। तो it is the ratio of the sum of two number and the larger number. तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम आपसे बात करते हैं Prototyping के बारे में। तो Prototyping एक ऐसा फिजिकल मॉडल है, जैसे अगर आप देखते हैं कि कोई भी आप बिल्डिंग तैयार कर रहे होते हैं तो उसका हम एक फिजिकल मॉडल पहले ही तैयार कर देते हैं, जिसको हम दिखाते हैं कि हम इस तरीके का बनाना चाहते हैं, यानी इस टाइप का मॉडल हम तैयार करना चाहते हैं। तो ये बेसिकली जो आपका, अ, सॉफ्टवेयर डिज़ाइन होता है उससे कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। Prototypes are a physical model of the product that are tested in a some way to validate the design. Decision have been made up to that point in the design process. A prototype is a physical model of the product as opposed to a computer model of the product. तो अब हम इसके डिफरेंट डिफरेंट Prototyping के डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स की बात करते हैं। तो फर्स्ट आता है आपका phase zero model. Phase zero model को भी हम फुल स्केल और रिड्यूस मॉडल भी कहते हैं। रिड्यूस मॉडल का मतलब होता है कि सेम उसी साइज़ का ना बनाकर हम उस जो मॉडल है उसको रिड्यूस साइज़ का बनाते हैं। तो फुल स्केल और reduce scale model of a new product is made to look like the final product. यानी जैसे अपनी बिल्डिंग का एक छोटा सा फॉर्म देखते हैं कि फिजिकल फॉर्म में हमने इसको तैयार किया है कि यहाँ पर पार्क होगा, यहाँ पर आपका स्विमिंग पूल होगा, तो इस टाइप सा जो मॉडल होता है उसको हम बोलते हैं बेसिकली फेज ज़ीरो मॉडल। तो ये मॉडल हम बेसिकली हमारा टेक्निकल डिज़ाइनर और industrial designer दोनों के कोलेब्रेशन से बनता है और ये बेसिकली आपका कस्टमर के रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है कि कोई भी कस्टमर सपोज किसी बिल्डिंग में अगर अपना पैसा लगाना चाह रहा है तो वो एक आपका आकर आपको देखेगा कि आपकी बिल्डिंग आप क्या एक्चुअली सोसाइटी तैयार करना चाह रहे हैं, तो वो आपका जो मॉडल होता है वो आपका फेज ज़ीरो मॉडल होता है। नेक्स्ट आता है आपका कॉन्सेप्चुअल मॉडल, जिसमें आता है proof of concept prototype. This is physical model to show whether the concept perform the function that satisfies the customer need and corresponding engineering specification.
यानी जो आपका कॉन्सेप्चुअल डिज़ाइन है उसमें जो भी आपका जो भी प्रोटोटाइप्स इसमें आते हैं वो बेसिकली ये बताते हैं कि जो भी आपका कस्टमर की नीड है वो सेटिस्फाइड हो रही है कि नहीं हो रही है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बेसिकली जो आपका कॉन्सेप्चुअल डिज़ाइन होता है इसमें हम एग्जैक्टली वो मटीरियल चीज़ें या वो चीज़ें नहीं यूज़ कर रहे होते हैं जो आपका बेसिकली हम जो मेन प्रोजेक्ट के टाइम पे कर रहे होते हैं, बट हम एक आपको ओवरव्यू आइडिया दे देते हैं कि ये साइज़, ये मटीरियल, ये मैन्युफैक्चरिंग चीज़ें हम यूज़ करेंगे। The emphasis is on the showing that the concept will deliver to the needed function, यानी जब हम बना रहे होंगे तो हम ये सारी चीज़ें यूज़ करके इस डिज़ाइन को बनाएंगे। मैं बात करती हूँ आपसे एम्बॉडीमेंट डिज़ाइन की। तो जो आप एम्बॉडीमेंट डिज़ाइन होता है इसको हम अल्फ़ा प्रोटोटाइप टेस्टिंग भी कहते हैं। तो इसमें जो आपका एम्बॉडीमेंट डिज़ाइन का से जो भी आपके प्रोडक्ट्स आते हैं बेसिकली हम उसमें ऐसे, उसमें सपोज़ अगर आप जैसे कोई कार डिज़ाइन कर रहे हैं तो अगर इस कार में आपके इंजन भी लगा होगा, कार सीट भी लगी होगी, पीछे डिग्गी भी लगी होगी, पहिए भी लगे होंगे, तो कुछ इसके जो पार्ट्स होते हैं वो बेसिकली आप एज अ लोकल चीज़ों को यूज़ करके या एक तरीके से कह सकते हैं कि रफली कोई सामान को लाकर वहाँ पर आप रख कर देखते हैं कि ये चीज़ें किस तरीके से परफॉर्म कर रही हैं या किस टाइप से टेस्ट करने के लिए आप एग्जैक्टली एक रफ स्केच तैयार करते हैं या एक रफ रफली जैसे यहाँ पर पहिए हैं, पहिए की जगह आप एग्जैक्ट पहिए ना लगाकर आप कुछ ऐसे सब्सटीट्यूट लगाकर चेक करते हैं कि ये चीज़ें कैसे परफॉर्म करेंगी। सपोज़ आपको आपने इमेजिन किया कि 40 का एवरेज दे रही है या चीज़ें हैं, तो आपने इस तरीके से आपने एक रफ लगाया कि ये पहिए हम लगा रहे हैं तो इस तरीके का आउटपुट आएगा। तो इस टाइप की जो टेस्टिंग होती है उसको हम अल्फा प्रोटोटाइप टेस्टिंग कहते हैं। These are called alpha prototype because while the parts are made to the final design drawing while the same with the same material as the product, they are not made using the same manufacturing process as the production run parts. Embodiment design makes frequent use of CAD यानी computer aided engineering tools for various design task. तो ये जो आपका बेसिकली एम्बॉडीमेंट डिज़ाइन होती हैं वो बेसिकली कैड डिज़ाइन को यूज़ करते हैं उसके डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन के पार्ट को बनाने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका बीटा प्रोटोटाइप टेस्टिंग, यानी बीटा प्रोटोटाइप टेस्टिंग का मतलब है कि आपका ऑलमोस्ट जो आपका प्रोडक्ट है वो तैयार हो चुका है और आपने उसको कुछ सेलेक्टेड कस्टमर को, जैसा कि मैंने आपको क्वालिटी में बताया हुआ था कि आप जैसे सपोज आपने कोई मोबाइल फ़ोन लॉन्च करना है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन को बाहर के कस्टमर को लॉन्च करने की बजाय आप पहले अपने एम्प्लॉयज़ को देकर देखते हैं, भेजते हैं कि वो इसको टेस्ट करें कि ये कैसा परफॉर्म कर रही है, इसमें कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, इसके चार्जिंग अच्छे से है कि नहीं है। तो this involve full size functional part of a product testing using the material and process that will used in a production. यानी जो आप मेन प्रोडक्शन के टाइम पर यूज़ कर रहे हैं, यानी आपने एक कार का आपने जैसे मैन्युफैक्चरिंग का मतलब होता है सौ कार आपने तैयार की, तो नहीं, यहाँ पर आप एक या दो कार को फुल्ली उसी मटीरियल, जो मटीरियल आप यूज़ करने वाले हैं बाकी सौ कारों में, उसी मटीरियल को यूज़ करके आपने एक कार बनाई और उसको आप अपने सेलेक्टेड कस्टमर या एम्प्लॉय को दे रहे हैं कि टेस्ट करने के लिए, तो वो जो टेस्टिंग होती है that is called beta testing. Often customer are enlisted to help run these tests. These result of the beta prototype test are used to make any Remaining changes in the product, complete the production planning and try out the production tooling. Manufacturing, pre production prototyping testing, यानी जो आपका मैन्युफैक्चरिंग होता है, यानी जब आपने 100 या कोई चीज़ें आप बल्क में तैयार कर रहे होते हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे होते हैं, तो उस टाइप की टेस्टिंग में हम क्या कौन सी टेस्टिंग यूज़ करते हैं, pre production prototype testing. This represent the first several thousand of unit of production from the actual production line using the assigned production workers. Therefore, the output from the line represent the product test will shortly be shipped and sold to the customer. The test on these product are made to verify the document, the quality of the design and a production of assembly process. तो क्वेश्चन यहाँ पर सिंपली मुझे जहाँ तक लगता है अभी तक इस टॉपिक से जो बेसिक क्वेश्चन आएंगे कि बीटा टाइप जो बीटा प्रोटोटाइप टेस्टिंग है वो कहाँ पर होती है, डिटेल design में होती है, या फिर जो आपकी मैन्युफैक-, प्री प्रोडक्शन प्रोटोटाइप टेस्टिंग है तो वो मैन्युफैक्चरिंग में होती है। तो इस टाइप से क्वेश्चन बेसिक पूछे जाएंगे। So prototypes help to verify the product but they have a high cost in money and time. As a result there is a strong trend particularly in large companies to replace physical prototype with the computer models. ठीक है, तो ये चीज़ें आपकी इतनी कॉस्टल, कॉस्टली होती हैं तो हम इसको replace, as a result there is a strong trend particularly in large companies to replace physical prototype with computer models. जो फिजिकली आपके प्रोटोटाइप्स होते हैं ये इतनी कॉस्टली होते हैं, इसलिए हम इसको भी कैड किया कंप्यूटर मॉडल्स के थ्रू रिप्लेस कर रहे हैं। Rapid prototyping is the technology that produces prototypes directly from computer aided design. तो इसमें आपका कॉस्ट थोड़ा कम लगता है, in fraction of time required to make them by machining और moulding method. Another name for, uh, rapid prototyping is solid free form fabrication. Rapid prototyping is used for producing the final proof of concept model and is used extensively in embodiment design to check form, fit and function. Note that the time to make a rapid prototyping model may take 8 to 24 hour. यानी आपके जो रैपिड प्रोटोटाइपिंग में जो आपका मैक्सिमम टाइम लगता है वो आपका 8 टू 24 आवर्स लगता है। तो यहाँ पर ये आपका टॉपिक ख़त्म होता है। डिटेल design जो बची हुई है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी और डेफिनेटली उसके बाद मैं सेफ्टी कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ाऊँगी, हर साल क्वेश्चन पूछा गया है वहाँ से। तो वीडियो को लास्ट तक सुनने के लिए thank you.